यह देखे किसान भाईयो यह वही दुकान है जहां से हम लोग वाटर पंप पंपेशर ले करके आते हैं जो दिखाया हमने वही पे आपको मुबाईल नमबर मिल जाएगा पता मिल जाएगा सब चीज आपको एक ही वीडियो में मिल जाएगी आप भी जाकर के दुकान पर विजिट करके ले सकते हैं जो बात रहेगी साफ रहेगी देखिए यही है जैसवाल किर्शी केंड कोल सा आज हम गड़ मुबाईल नमबर सब चीज दिया है नमस्कार किसान भाईयो मैं आपका किसान साथी रवी यादो सवागत है आपका अपने यूटूब चैनल भाईया जी ब्लॉग में सभी का तो किसान भाईओ यह देखे आज हम आए एक new water pump लेने के लिए अपने मित्र के लिए तो किसान भाईओ यह देखे पाँच HP का है और यह आए है हम अभी आपको पूरा एडरेस दिखा देंगे तो किसान बाईव यह 5 HP का है और सब चीज भर इसेम थोड़ा वो जो 16-15 HP का होता है उसमें सेम बनावते ही रहती है इंजन में थोड़ा फििस्टन लाइनर और पििष्टन थोड़ा है भी रहता तो किसान बाईव इसमें थोड़ा देखे माडल चेंज कर दिया है यह पाई बेक लगी हुए है उसमें तेल ना जाए पाई तो किसान भाई हो यह देखे हमने ले लिया है महान के चलिए तो इसकी देखिए अभी मोबिल डाला गया है अभी टेस्टिंग होगी और जो पहले आता था मतलब एक और आया है यह टोप लेंड है के वाई और इसके एक कॉपी बननी है टोप लेंड किसान तो किसान भाई है वो वाला इससे थोड़ा सस्ता रहता है लेकिन यह अच्छा वाला है और यह देखे बगल में ख़ड़ा था बाजू में यह बीस से का या किस कमपनी का अभी देख लीजेगा तो हम टॉप लेंड वाला लेंगे और इसका डीजल की खपत 500 से 600 ग्राम घंटे की रहेगी और यह पाने देने में बहुत ही बढ़िया रहता है और मेंटिनेंस खर्चा भी इसमें नहीं है बहुत कम है और यह आए हम आज लेने के लिए इसका रेट है 29,000 रुपए किसान भायो कोई भी आ करके कहीं से भी ले सकता है यहां से और यह देखे रिंच की बात करें तो यह देखे एक दो तीन चार एक पेचकस पांच एक हंडिल छे एक कुपी साथ एक और रिंच भी देंगे गोल वाली वो दुकानदार देते नहीं है मांगना पड़ता है अगर आप नहीं मागेंगे तो वाली इंच आपको नहीं मिलेगी वो पाइप की तरह रहती है तो किसान भाई हो हम दो वाटर पंप तो हमारे ही पास है और एक का पंका हम चार भाई चार का लिए हैं यह तीन का पंका है सेम इंजन सब चीज भई है उसमें पंका क्यों बड़ा कर दिया है कंपनी वाले में और बहुत ही किसान भायो पावर्फुल है टॉप लेंड का देखे इसकी टेस्टिंग हो रहे एक बार में नहीं चालू होगा और फिर अभी दूसरे राउंड में हो जाएगा कोई भी चीज़ लेना हो आप टेस्टिंग करके ही फिर ले आईए देखे चालू हो गया और इसमें आपको मोबिल का अलक्स देना पड़ेगा जब आप लेंगे और डीजल का भी देना पड़ेगा एक लीटर डीजल इसमें डाला जाता है चेक करने के लिए और डेल लीटर का मोबिल का डबबा आता है आप तो जानते हैं यह देखिए एर निकालना पड़ता है जैसे नया पंपी सेट जब रहता है तो वो डीजल डानने के बाद एर निकालना पड़ता है नहीं तो चालू नहीं होगा यह देखिए एर निकाल रहे हैं दुकान पर उसके बाद है चालूं करके दिखाते हैं तो किसान भाईयो मैं अपने किसान भाईयो के लिए ऐसी ऐसी वीडियो लेकर के आता रहता हूँ तो किसान भाईयो चैनल को जरू सस्क्राइब कर ले और वीडियो को देखने के बाद वीडियो को लाइक और से यर करें बेल आइकन को भी प्रेस करें और कोई जानकारी चाहिए तो आप हमसे पूछ सकते हैं मैं अभी इसकी वीडियो डाल दूंगा मतलब एड्रेस डाल दूंगा किस दुकान के हम लोग लेने जाते हैं वहीं से जितना भी वाटर पंप पंपी से लाए हम लोग उसी दुकान से ल तो आप भी आकर के विजिट कर सकते हैं इस दुकान पर यहाँ पर जन्नेटर पंपी से मतलब हर चीज आपको मिल जाएगा ठीक किसान भाई और चैनल को सस्क्राइब जरू कर दीजिएगा